आदाब अज़ीज़ नाजरीन, Ahmad Garden and Creations में आपका इस्तकबाल है। दोस्तों, अब से कुछ दिन पहले हमने गुलदाउदी की कटिंग्स लगाई थी और सर्दी का सीज़न चल रहा है तो अलग अलग प्लांट्स की हम कटिंग्स लगा रहे हैं और बीज लगा रहे हैं। तो उनका रिज़ल्ट क्या है इस वीडियो में मैं वो आपको दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों, वीडियो को Like कर दीजिएगा और channel को Subscribe कर दीजिए। दोस्तों, चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। मैं आपको बिना देर किए उनका रिज़ल्ट आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप ये देख सकते हैं कि जो कटिंग्स हमने लगाई थी उनकी कंडीशन फ़िलहाल ऐसी है। इनमें से ज़्यादातर कटिंग हमारी ग्रो हो गई हैं और एक दो ऐसी भी हैं जो ग्रो नहीं हुई हैं, जो गलने के आसपास दिखाई देती हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एक ये कटिंग भी ऐसी लग रही है कि ये सूख गई है। इसके अलावा भी एक दो कटिंग ऐसी है जिनको मैंने हटा दिया है क्योंकि वो चलना बंद कर दिया था उन कटिंग्स ने। तो यहाँ पर हमारी ज़्यादातर कटिंग्स जो है वो ग्रो हो गई हैं। अब मैं आपको एक दो कटिंग यहाँ से निकाल कर दिखाता हूँ, देखते हैं कि रूटिंग स्टार्ट हुई है या नहीं और प्रॉपर तरीके से चलना स्टार्ट हुई है या नहीं। तो यहाँ पर हम इसमें अभी देख लेते हैं। मैं एक कटिंग ये निकाल रहा हूँ यहाँ पर। दोस्तों, ये आप देख सकते हैं कि इसमें जड़ें निकलना काफ़ी अच्छे से शुरू हो गई हैं। मैं फो, कैमरा फोकस करने की कोशिश करता हूँ। ये आप देखें कि इसमें अच्छी खासी जो रूटिंग है वो स्टार्ट हो गई है और ये अच्छा हमारा plant तैयार हो गया है। तो तकरीबन एक महीने से भी कम ही का वक्त अभी हुआ होगा जब हमने कटिंग लगाई थी, शायद पंद्रह से बीस दिन के आसपास अभी गुजरे हों और हमारी जो कटिंग्स हैं वो चलना स्टार्ट हो गई हैं। मैं इस कटिंग को वापस इसी पोट में लगा रहा हूँ क्योंकि अभी मैं इनको ट्रांसफ़र कम से कम तीन चार आठ दिन के बाद मैं इनको ट्रांसफ़र करूँगा और तभी मैं इनको छोटे छोटे पॉलीथीन बैग में शिफ्ट करूँगा। और दोस्तों, इसके अलावा मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि जो हमने बीज लगाए थे अपने सर्दियों के plant के, वो जो बीज थे पिछले साल के बीज थे उनमें कुछ और कुछ कलेक्ट किए हुए थे, लेकिन कोई भी हमारा बीज जो है वो ग्रो नहीं हो पाए हैं। तो इसलिए मैंने उनका कोई अपडेट भी अभी तक आपको नहीं दिखाया। और अगर आने वाले दिनों में उनसे कोई प्लांट्स निकलना स्टार्ट होते हैं तो वो मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को Like कीजिएगा। Channel को अगर आपने Subscribe नहीं किया है तो channel को Subscribe कीजिए। यहाँ पर आपको अच्छी अच्छी वीडियोज़ और नई नई इंफॉर्मेशन प्लांट्स के बारे में मिलती रहेंगी।